आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Gk Classes 1972 और इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं Vidya Sambal Yojana guest faculty से जुड़ी हुई लेटेस्ट अपडेट। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये आप देखिए, कार्यालय प्राचार्य राजकीय पॉलिटेक्निक महाविद्यालय चित्तौड़गढ़ के द्वारा ये विज्ञप्ति जारी की गई है। तो चूंकि ये पॉलिटेक्निक कॉलेज की विज्ञप्ति है इसलिए बाकी जो है चाहे तो वो इसको अवॉइड भी कर सकते हैं। हालांकि मेरा इसके ऊपर वीडियो बनाने का कोई मन नहीं था क्योंकि ये मात्र एक ही पद के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, इसलिए मैंने सोचा कि इस पर एक पोस्ट के लिए क्या वीडियो बनाएंगे। लेकिन फिर मैंने सोचा कि चलो अगर अपने वीडियो से अपनी जानकारी प्रदान करने से किसी एक व्यक्ति को भी अगर मान लीजिए Guest faculty के रूप में सर्विस मिलती है तो इसमें कोई नुकसान वाली बात नहीं है, किसी एक व्यक्ति का तो निश्चित रूप से भला हो सकता है। ठीक है, इसके लिए मैंने फिर ये वीडियो बनाने का निश्चय किया। तो इसमें आप देखिए, ये राज्य सरकार द्वारा घोषित Vidya Sambal Yojana के अंतर्गत निम्नांकित सारणी में वर्णित विषय या शाखा हेतु Guest faculty पूर्णतया अस्थायी के रूप में शिक्षण कार्य करने हेतु आवेदन मैं समस्त मूल अंक तालिकाएं एवं प्रमाण पत्र की फोटो प्रति बजट की उपलब्धता की शर्त के अधीन दिनांक 10 फरवरी 2024 साय 4 बजे तक व्यक्ति सह संस्थान के कार्यालय में प्रस्तुत करें। तो ये इस पॉलिटेक्निक महाविद्यालय के द्वारा Vidya Sambal Yojana के तहत Guest faculty के लिए हैं विज्ञापन जारी किया है। आपको पता ही है कि ये पद बिल्कुल अस्थायी है। ठीक है, तो इसमें आप जो है ऑफलाइन आवेदन करेंगे। आवेदन की जो लास्ट डेट है वो है 10 फरवरी साय 4 बजे तक। ठीक है, तो आपको व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होना है संस्थान के अंदर अपने सारे जो है डॉक्यूमेंट्स लेकर के। ठीक है, सारे शैक्षणिक है, प्रशैक्षणिक है, वो सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर के आपको व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होना है। एक मूल आपके एक सेट है आपके जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं उनका होगा, एक सेट जो है वो आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी का होगा। ठीक है, और साथ ही साथ में आवेदन फॉर्म। ठीक है, तो ये आपको लेकर के व्यक्तिगत रूप से वहाँ पर उपस्थित होना है। अब किस विषय के लिए आवेदन फॉर्म आमंत्रित किए गए हैं वो आप इसमें देख सकते हैं। ये है भौतिक विज्ञान के अध्यापन कार्य हेतु Guest faculty. तो सब्जेक्ट का नाम है भौतिक विज्ञान। ठीक है, और ये आपको पहले से पता है इसके अंदर कि अधिकतम एक सप्ताह के अंदर आप 14 कालांश ले सकते हैं।
एक कालांश के आपको आठ सौ रुपये प्रदान किए जाएंगे। शैक्षणिक जो योग्यता है वो ए आई सी टी ई के मापदंड के अनुसार बताई गई हैं, अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद के मापदंड के अनुसार बताई गई हैं। यानी वही बात है कि आपका जिस विषय में, यानी भौतिक विज्ञान के अंदर आप अप्लाई कर रहे हैं तो भौतिक विज्ञान के अंदर जो है आपके पास में मास्टर डिग्री होनी चाहिए, उसमें कम से कम पचपन प्रतिशत मार्क्स आने चाहिए। और इसके साथ साथ यूजीसी या सीएसआईआर के द्वारा जो राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा आयोजित की जाती है नेट, वो आप क्वालिफाइड होने चाहिए। और अगर वो क्वालिफाइड नहीं है तो जो स्टेट पात्रता परीक्षा होती है सेट या स्लेट, वो आप क्वालिफाइड होने चाहिए। अगर आपकी यूजीसी रूल्स के अकॉर्डिंग पीएचडी है तो बगैर नेट सेट के आप पीएचडी बेस पर भी जो है अप्लाई कर सकते हैं, आप आवेदन के योग्य हैं। ठीक है, यह यह आमंत्रण शैक्षणिक सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस के सेमेस्टर या सत्र समाप्ति या अग्रिम आदेश जो भी पहले हो के लिए है। ठीक है, आपको कब तक रखा जाएगा, या तो आपका सेमेस्टर समाप्त नहीं हो जाए तब तक रखा जाएगा, या सत्र समाप्त नहीं हो जाए तब तक रखा जाएगा, या अग्रिम आदेश पहले से जो आदेश जारी किए गए हैं उसके अकॉर्डिंग जो है आपको रखा जाएगा। ठीक है, तो इसमें ज़्यादा कुछ और बताने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप इच्छुक हैं तो आप इसमें अप्लाई करें, अप्लाई नहीं बल्कि व्यक्तिगत रूप से आपको वहां पर जाना है और सिलेक्शन जो होगा आपका वो आपके एपीआई स्कोर के आधार पर इसके अंदर किया जाएगा। ठीक है, तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।